नमस्कार महादेव देखें देरे साथ इस समय कौन बैठी है निकिता भारद्वाज और खास बात ये है कि इन्हें आपने देखा होगा पीयर फराक वाली अब भी गाती है जी बिल्कुल पहले तो मैं आपके दर्शकों को कहना चाहूंगी मेरा प्रणाम और तो मुझे ये ब भी कहना कि मेरा भी फेवरेट साउंग ये बन चुका है तो मां में दर्शक का भी बन कुका है इस गाने के रिलीजस के बाद अब क्या कुछ बदल गया है यह बटाए इस गाने के बाद जिदगी में बहुत कुछ बदल गया है पहले लोग सिफ निकिता भारदvाज के नाम कहां से हैं और क्या कुछ अब तक कर चुके हैं थोड़ा सा अपने बारे में बताएं मैं बलियास्त की रहने वाली हूं और अभी तक में मैंने बहुत सारे albums किये हैं जिसमें से सबसे जड़ा हीट एलबम जो रहा है वह पियर फराक वाली रहा और आगे भी कि बहुत सारे ऐसे albums आएंगे जो हीट पे हीट देंगे पियर फराक वाली गाना आखिर इन्हें कैसे मिला यह जानने की कोशिश करते हैं किस तरह से शामिल हुई आप इस गाने में कैसे आप प्रपोसल आपके पास पहले तो मुझे कॉल आया रतने जी हैं एक मेरे मैनेजर है उनका कॉल आया उन्होंने मुझे पहले बोला कि निकिता मेरा फर्स्ट अलबम था तो मुझे कोई आइडिया नहीं था कि इतना जल्दी पहुंद सर के साथ अलबम कैसे पियर फराक वाली के बाद आपको बहुत सारे गाने मिले वाँ इस वेरी गूड या तो कैसे फिर क्य सच में पिर रितिक जी से बात करवाएं वो तो पता चला कि हाँ है अलबम हो रहा है फिर मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी बहुत ज्यादा नर्वस भी थी कि मतलब कैसे क्या होगा मेरा फर्स्ट अलबम है तो इतना जल्दी मतलब कैसे मैं सक्सेस हो सकती हूँ औ तो अंदर से फील वाकि नहीं मेरा लग था या फिर सर की मेहनत थी जो इतना आगे तक गया और उसके वज़े से आज एक नाम और पहचान मिली मुझे क्या बात है उसके बाद लगातार गाने पे गाने आरे और नीके साथ और जाए के साथ के साहर अब अब बचे ही कौन है भी Fridays की के साहरे फिल्म में मिली एक ऑफर हुई थी मूवी खिसारी जी की मूवी है उसो मेरा चोटा सा एक रोल है वह बहुत जल्द आप लोगों को देखने को मिलेगा वाँ देखने आप मज़ा आगया बहुत आगया यह सबके लिए सस्पेंस था बटा आज मैंने बोला कि आप कंट्रोवर बता है कि पवण जी के बारे में क्या-क्या जानती थी आप उनसे मिलने के पहले पहली बारे में यह जानती थी को बहुत अच्छे इंसान है और पावर्ड स्टार है और जिस दिन मैं मिली लोग बोलते हैं कि बहुत ज़्यादा ख़डूंस हैं यह मेरे साथ ऐसा कभी नही नहीं वह बच्चों से बच्च अगर वह अपना बच्पना सुरू कर देना तो बच्चों से बच्चों है सेट पे इतना हसी मजा एकदम ऐसा लगा नहीं कि मैं शूट करने फॉर्स टाइम आई हूं एक फ्रेसर के लिए मुल्दब यह फील कराना कि नहीं आप इस फैमिली की मेंबर है इस इंडस्ट्री की मेंबर है यह फील कराया उन्होंने पुरा दिन चला शूटिंग नहीं एक्चली में रात में सूट हुआ था रात में 11 बज़े से सुरुआ और सुबा के 6 बज़े तक सूट हुआ तो इनका कहने का मतलए बहुत ज़्यादा मजाक मस्ती आपक पहली बते क्या होगी आप ने लो हाई नहीं किया पैर मिस्क रहा टो इतना चलता तो फिर उन्होंने अच्छा बैठा बहुत अच्छे एंस बैठे कि बैठे हुए यह भी रह तो यहाँ दर रहे थे कि क्या होगां तो मुझे यह बताएं कि कोई एक एसी यादगार वाली बात है जो पूरा रात में कोई ऐसी बात जो उनकी बहुत ज्ञादा अच्छी लगी वा उनकी सारी बात नहीं अच्छी लगती है अच्छा ऐसा होता ही रियालिटी है मैं तुरों मैंने जितने भी इंट्रव्यू एन जिस दिन मिलेंगे ना उस दिन पता चलेगा ऐसे तो नॉर्मली पुब्लिक प्लेस में तो किसी को भी इतना ज़दा खुल के नहीं हो सकते हैं क्योंकि वह इतने सीनियर हैं तो एक होता है अपना लिमिट लेकिन ऐसे सेट वगरा पर जाएंगे और उनसे मिलेंगे तो आप मि ये बताएं कि अब अब पवन जी तो ठीक है हो गया है काम अगिख्या अब क्या कुछ सोच रखा है अपने पीयर फ़राक से दुसरे पी कलर्स पर जायेंगे जी जरूर जाएंगे जैसे जैसे मुझे काम आएगा पवन जी क़एंगे क्या न पीर फ़राक Story फिन्क पर आग है इस इंडस्ट्री में क्या कुछ करना है आपको कहां तक पहुतना चाहती है वैसे तो मेरा कोई मतलब सपना अभी तक ने क्योंकि सपना देखना और उसको सच करना एक अलग बात हो जाती है मैं चाहती हूं कि मैं जो भी काम करूं वह एकदम अच्छा हो ना कोई वलगर हो कोई जैसे आज कल के भोषपूरी इंडस्ट्री में हो रहा है उससे हट के मैं अपनी खुद की पहचान बनाना चाहती हूं इस इंडस्ट्री में कोई एक ऐसी एक्टर जिसको फॉलो करते हूं जिसकी बातें अच्छी हो उनके जैसा बनना है या उनसे बड़ा बनना वैसे सब्सक्राइब तो एक होती न अपनी पसंद होती है हमारी आइडल है मैं रियालिटी है शेरनी है वह के नाम से मचुहूर है महनती है अगर एक गल्स पावर कहें तो उनके अंदर बहुत ही है शीखने मिलता है उन्होंने इतना इतना प्लिग किया और खुदके मैहनत पे अ और कहीं न कहीं अपने मेहनत के बल्बूते पर बनी हुई है और सबसे ज़्यादा फीस लेने वाली अभी नित्री भी 15 लाख रूपे उन्होंने पिछली फिल्म के लिए सिधे डबल फेस तो अक्षरा से सीखने के लिए बहुत कुछ है बहुत शुक्रिया निकिता हमसे बात मेरे उपर बनाए रखे थैंक यू थैंक यू और महादेव इनसे कोई सवाल हो तो प्लीज कमेंट बॉक्स में जरू लिखेगा कोशिश करेंगे इनके जवाब आप तक जल से जल पहुंचा दे बने रहे हमारे साथ